Hello friends, welcome to my channel. Friends, मैं आज आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आया हूं, जो कि है कि ये जो लैंडलाइन फ़ोन पे अगर keypad है, अगर आपका keypad नहीं चल रहा है, उसमें जो डिफरेंट टाइप के फॉल्ट आते हैं, keypad हम किस तरह से रिपेयर कर सकते हैं। अगर आपका कॉलर आईडी फ़ोन है या बेसिक लैंडलाइन फ़ोन है या बाल माउंटेबल फ़ोन है, उनमें जो डिफरेंट टाइप के फॉल्ट आते हैं वो मैं आपको आज बताऊंगा कि अगर आपका keypad नहीं चल रहा है तो उसको किस तरह रिपेयरिंग करते हैं। क्लींजिंग का जो प्रोसेस बताऊंगा, अगर डस्ट आ गई है तो उसको क्लीन कैसे करना है, अगर कोई jumper repairing है या सर्किट बोर्ड के अगर बीच में से ब्रेक हो गया उसको कैसे रिपेयर करना है। ए टू जेड आपको मैं सारे फॉल्ट बताऊंगा। अगर आपको ये मेरा फॉल्ट बताने का तरीका अच्छा लगेगा तो please do subscribe and like my channel. चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले ये जो लैंडलाइन फ़ोन है इसको हम ओपन कर लेते हैं। जिस तरह की आपका भी कोई लैंडलाइन फ़ोन होगा तो उसमें अगर फॉल्ट होगा तो पहले आपको उनके जो बैक साइड में नट होंगे, नट तो आपको खोलने ही पड़ेंगे। फिर भी अगर आपको ये फॉल्ट का अगर नहीं पता लगे कि किस तरह ये सर्किट बोर्ड वगैरह रिपेयरिंग करना है या लैंडलाइन फ़ोन में और कोई दूसरा भी फॉल्ट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, तो मैं आपकी डेफिनेटली हेल्प करूंगा, बताऊंगा। क्योंकि मेरा ये चैनल है जो landline phone repairing related channel है, तो मैं आपको पूरा बताऊंगा कि आप जे मैं आपको पूरा गाइड करूंगा कि आप ये वाला पार्ट रिमूव कीजिए या कौन सा पार्ट आपको रिमूव करना है। तो इसलिए please do subscribe and like my channel. जिस तरह के फ्रेंड्स मैंने ये जो आप लैंडलाइन फ़ोन है ये खोल लिया है, तो अगर तो आपका कॉलर आईडी वाला फ़ोन है तो उसमें क्या करना पड़ेगा, अगर सर्किट बोर्ड के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जहां जो keypad के लिए उन्होंने क्या किया होगा, नट्स लगाए होंगे। जिस तरह आपने बैक साइड के नट खोले हैं, आपको keypad के बोर्ड के भी नट खोलने पड़ेंगे। लेकिन ये मैं अभी बेसिक फ़ोन खोल रहा हूँ, इसमें नट नहीं है, जहाँ पे लॉक सिस्टम ही है, तो मैं लॉक सिस्टम को पीछे करके तो इसका क्या करता हूँ, पहले सर्किट बोर्ड खोल लेता हूँ। जिस तरह के आप देख रहे हैं, ये मैंने सर्किट बोर्ड खोल लिया है, ये नीचे keypad आ गया इसका। आपको keypad का अलग कर लेना है, लेकिन इसकी डायरेक्शन का आपने पूरा ध्यान रखना है जी keypad आपने किस तरह से खोला है। उसके बाद क्या करना है आपको कि सबसे पहले जो वाला स्विचेस नहीं चल रहे हैं उनको क्या करना है, आप प्लेन वाटर से भी इसको जो रबड़ है वॉश कर सकते हैं, या उसका सेकंड तरीका मैं आपको बता रहा हूँ आपको क्या करना है। इस तरह से जो keypad है, जो वाला आपका स्विच नहीं चल रहा है उसको आपने जोर से प्रेस करना है इस तरह।
जिस तरह फ्रेंड ये आप देख रहे हैं, जिस तरह आप जोर से प्रेस करेंगे तो इसकी जो डस्ट है वो डस्ट बाहर आ जाएगी। आपको बारी बारी से सारे पॉइंट्स न्यूज़पेपर आप नीचे पुराना न्यूज़पेपर रख के तो जोर से प्रेस करके आप इनकी जो डस्ट है, जो इस पे कार्बन आया हुआ है, वो आप पूरा वॉश आउट कर सकते हैं। ये तो पहले मैं आपको क्लींजिंग का पार्ट बता रहा हूँ, क्लींजिंग कैसे करनी है। इसके बाद मैं आपको सर्किट बोर्ड का jumper repairing का भी बताऊंगा, अगर सर्किट बोर्ड में प्रॉब्लम है तो वो कैसे repairing. ये तो आ गया क्लींजिंग का प्रोसेस। उसके बाद आप क्या कीजिए, सर्किट बोर्ड को कॉटन लगा के थोड़ा सा सैनिटाइजर लगा लीजिए, तो सर्किट बोर्ड भी वॉश कर लीजिए। उसके बाद वापस फिटिंग करके देख लीजिए, अगर तो ये keypad इसके चल पड़े तो वेल एंड गुड, अगर नहीं चले तो उसमें सेकंड प्रॉब्लम क्या होती है कि अगर हमारे Landline फ़ोन में डस्ट आई है तो हम क्या करते हैं, बहुत ज़ोर से इसको प्रेस कर कर करके चलाते रहते हैं। उसकी वजह से क्या होता है कि इनके जो ये सर्किट बोर्ड के जिस तरह आप देख रहे हैं ये पॉइंट्स जा रहे हैं फ्रेंड्स, ये जो पॉइंट्स जा रहे हैं आप जिस तरह आप देख रहे हैं, तो आप बहुत ही ध्यान से देखेंगे कि जिस तरह पॉइंट जा रहे हैं, जिसके पॉइंट जा रहे हैं, तो आपको बहुत ही मिन्यूटली आप देखेंगे तो आप देखेंगे कि बीच में कोई जो आपका एक स्विच नहीं चल रहा होगा, जिस तरह जे वाला है और जे वाला है। मैं आपको मीटर की मदद से भी थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ कि ये जो सर्किट बोर्ड है ये कैसे काम करता है। फ्रेंड्स देखिए, ये जो मीटर बोर्ड, ये सर्किट बोर्ड किस तरह काम करता है, ये इधर है और इधर है। That means इधर से और इधर से दोनों में आपस में कंटिन्यूटी बता रहा है। आपको क्या करना है, आप एक छोटी सी किट मंगवा लीजिए, सोल्डरिंग आयरन और जिसमें मल्टीमीटर वगैरह हो, उसका आप मेरे चैनल की अदर वीडियो देख सकते हैं, उसमें चार पाँच सौ की आपको ये किट मिल जाएगी, जिसमें multimeter, soldering iron, screw driver वगैरह। घर में एक ये किट होनी बहुत ही ज़रूरी होती है नॉर्मल डेली रूटीन वर्किंग के लिए। आप मंगवा लीजिए, ताकि उसकी मदद से क्या होगा कि आपके कोई भी इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट कोई भी ख़राब होगा तो आप घर में ही उसे repair कर सकते हैं। ये अभी मैं आपको सर्किट repairing करना बता रहा हूँ। अगर क्लींजिंग करके भी अगर नहीं repair हो पाया तो आपने क्या करना है, जिस तरह ये लाइन्स जा रही हैं, बेसिकली ये लाइन्स नहीं होती, ये सर्किट होता है। जिस तरह जे वाली लाइन इधर गई और जे वाली लाइन इधर गई, ये बहुत ही हम देखेंगे जब इनको कंटिन्यूटी देखेंगे ये देख रहे हैं कि आपकी मल्टीमीटर बीप कर रहा है। डैट मीन्स इधर का और इधर के पॉइंट की जो कंटिन्यूटी बढ़नी चाहिए। इस तरह आपने जो आपका स्विच नहीं चल रहा उसके साथ के जो पॉइंट की कंटिन्यूटी है वो आपने चेक करनी है। जिस तरह जे वाला पॉइंट और जे वाला है, जिस तरह जे स्विच है फाइव नंबर स्विच है, अगर ये फाइव नंबर स्विच नहीं चल रहा है तो इसके जो साथ में जो सर्किट गया हुआ है आपने पूरा सर्किट चेक कर रहे हैं। जिस तरह जे वाला सर्किट और जे वाला सर्किट, जिस तरह मैंने जे वाला सर्किट और जे वाला सर्किट चेक किया, इन केस आपको बता रहा हूँ, अगर आपको ऐसे कंटिन्यूटी मिलनी चाहिए और लेकिन अगर कंटिन्यूटी नहीं मिली तो डैट मीन जे वाला सर्किट में आप बहुत मिन्यूटली देखेंगे, आपको दिखेगा कि बीच में क्या है कि क्रैक आई हुई है, सर्किट के बीच में क्रैक आई हुई है। आपने क्या करना है, आप स्क्रू ड्राइवर की मदद से थोड़ा सा सर्किट निकाल लीजिए, जहां क्रैक आई हुई है आप सर्किट निकाल लीजिए स्क्रू ड्राइवर की मदद से। ये नीचे सर्किट होता है, ये कॉपर का सर्किट होता है नीचे, ये जहां से निकाल ली और जिस जहां क्रैक आई है वो वाला हिस्सा छोड़ दीजिए और दूसरे वाला पॉइंट को आप वहां से भी आप थोड़ा सा सर्किट निकाल लीजिए। ये फ्रेंड्स मैं आपको jumper repairing भी बता रहा हूं, अगर आप किसी को jumper repairing नहीं आती है कि jumper repairing कैसे करते हैं तो वो भी उसका भी सेम ही प्रोसेस होता है। पहले कंटिन्यूटी देख लेनी है दोनों ही पॉइंट्स की। फ्रेंड्स आपको क्या करना है, दोनों पॉइंट्स में जहां अगर बीच में आपको क्रैक लग रही है वो वाला पॉइंट आपको छोड़ के तो दूर दूर से आपको क्या करना है, पीछे ये नीचे जो सर्किट बोर्ड जो लाइन दिख रही होती है, ये लाइन नहीं होती, ये बेसिकली सर्किट बोर्ड होता है। वन पॉइंट से अदर पॉइंट में कंटिन्यूटी जाती है। ये मेरा फ्रेंड्स जो रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं, ये वीडियो मेरी उनके लिए भी बहुत मददगार है कि ये सर्किट बोर्ड अगर रिपेयर करना है तो कैसे करते हैं। तो जिस तरह हमने ये दोनों पॉइंट थोड़ा सा स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम क्या करेंगे, थोड़ा सर्किट निकाल लेंगे। अगर आपको लग रहा है कि इस पॉइंट और इस पॉइंट में आपस में कंटिन्यूटी नहीं है तो इसको कंटिन्यूटी कैसे आपने मेक करनी है, कंटिन्यूटी कैसे बनानी है, मैं वो आपको बता रहा हूँ। उसके बाद क्या कीजिए, आप थोड़ा सा जो आपको किट आपने मंगवाई होगी उसमें फ्लक्स भी होगी, इसको पेस्ट भी बोलते हैं। आपको क्या करना है, इस पॉइंट में थोड़ी सी पेस्ट लगा लीजिए आप। उसके बाद एक छोटी सी कॉपर वायर, मतलब कोई भी वायर आप ले लीजिए, सोल्डरिंग आयरन की मदद से आप क्या कीजिए, उसको थोड़ा सा इंसुलेशन उसकी निकाल लीजिए। उसके बाद थोड़ी सी पेस्ट लगा लीजिए इन वायर को आप।
बीच में से आपने सिर्फ सिंपल एक वायर लेनी है, इसमें तो गुच्छा होता है पूरा वायर का। सिंपल एक वायर को लेके आप उसको थोड़ी सी सोल्डर लगा लीजिए। उसके बाद ये जो पॉइंट आपने निकाला है इसको आप थोड़ी सी सोल्डर लगा लीजिए। अगर टांका नहीं लग रहा, अगर सोल्डर नहीं लग रहा तो थोड़ी सी फ्लक्स लगा लीजिए आप। उसके बाद क्या कीजिए, आपने ये पॉइंट बनाया हुआ है, पहले एक पॉइंट पे आप लगा लीजिए, उसके बाद दूसरे पॉइंट पे जो लगाया हुआ है आप वायर लगा लीजिए। उसके बाद आप इस तरह करके ये जो वायर है आप ब्रेक कर सकते हैं। अब मीटर की मदद से फ्रेंड्स देखते हैं कि इस पॉइंट में अब कंटिन्यूटी बनी है या नहीं बनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बीप आपको सुनाई दे रही है, इसमें कंटिन्यूटी है। आप इधर भी कंटिन्यूटी है, ये इधर भी कंटिन्यूटी है और इधर भी कंटिन्यूटी है। इससे क्या होगा, ये जो डिजिट नहीं चल रहा था, इसमें क्या हो रहा था कि ऊपर वाला डिजिट तो चल रहा था लेकिन नीचे वाला डिजिट नहीं चल रहा था। लेकिन क्या था कि ऊपर वाले डिजिट से ही ये जो सप्लाई थी नीचे गई हुई थी, लेकिन बहुत ही हमने मिन्यूटली अब देखा तो हमको लगा, क्योंकि इसको वो क्या होता है कि बहुत ही प्रेस करने की वजह से क्या होता है कि इसकी जो कंटिन्यूटी है, जो सर्किट की, वो आपस में ब्रेक हो जाती है। तो इसको हमने क्या किया कि इस पॉइंट में, इस पॉइंट में जो कंटिन्यूटी नहीं बनती थी वो हमने जो उसको वायर से, सोल्डर से हमने कंटिन्यूटी बना दी। फ्रेंड्स, इस तरह ही अगर आपका कोई नाइन स्विच नहीं चल रहा है या जीरो स्विच नहीं चल रहा है, जीरो स्विच में भी क्या करना है आपको, इस पॉइंट में और इस पॉइंट में कंटिन्यूटी गई हुई है, जिस तरह मैं आपको बता रहा हूँ। ये देखिए बीप कर रहा है, that mean इस पॉइंट और इस पॉइंट में कंटिन्यूटी है। आप देखेंगे अगर ये वाला जीरो नहीं चल रहा है, इस पॉइंट में कहीं ब्रेक होगी या इस पॉइंट में जो सर्किट गया हुआ है ब्रेक होगा। जिस तरह ये आप देखिए ये कंटिन्यूटी बन रही है।
अगर ये जो बीप कर रहा है that mean continuity okay. अगर बीप नहीं चल रहा है तो आपने क्या करना है, इधर से आप हल्का सा थोड़ा सा सर्किट निकाल के इधर से थोड़ा सा सर्किट लगा के तो आप क्या कीजिए, इसको सोल्डर कर लीजिए। इससे क्या होगा कि कंटिन्यूटी बन जाएगी। इसको कहते हैं jumper repairing. जैसे आ, आप jumper repairing अगर आप कोई सीखना चाहता है फ्रेंड्स, तो jumper repairing क्या है ये मैं वो ही आपको बता रहा हूँ। अगर फिर भी आपको लैंडलाइन फ़ोन की रिपेयरिंग के बारे में नहीं पता चल रहा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मॉडल नंबर बता सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर पे सर्किट बोर्ड की पिक खींच के आप मुझे भेज सकते हैं, मैं पूरा ही बता दूंगा कि आपको कौन सा फॉल्ट पार्ट रिमूव करना है। फ्रेंड्स होप करता हूँ ये जो मैंने आपको समझाया अच्छे से समझ लग गया होगा। अगर अच्छे से समझ लग गया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब का जो स्विच है रेड नीचे आ रहा है उसको क्लिक किए बिना और लाइक किए बिना इस मेरी वीडियो को ख़त्म नहीं कीजिएगा आप। चलिए फ्रेंड्स, इसके साथ ही मैं आपसे अपनी इस वीडियो में इजाज़त लेता हूँ। Thank you very much.